आए बच्चों अब हम लोग देखेंगे वाट इस दवेक्टर बिट्वीन गिवन टू पॉइंट्स ठीक है तो आज का इस टॉपिक का हमारा टागेट रहेगा कि हम दो पॉइंट्स के बीच में ठीक है जी वेक्टर को निकाल सके हैं टू पॉइंट्स ठीक है तो अभी और इवैसे हम इसी का एक फ्लेवर इसी टॉपिक का एक फ्लेवर हम लोग अलड़ी कवर कर चुके हैं आपको याद होगा कि हमने पॉजिशन वेक्टर निकाला था बिट्वीन ओरिजिन एंड गिवन पॉइंट्स ठीक है दो पॉइंट्स ठीक है कोई भी वेक्टर को जोड़ के यह बनता है मालिजे यह है वाई एक्सेस, यह बन गयाँ जाय एक्सेस री एक्सस माल लेते हैं यत इसके कॉट्णिट्सफ एक्स तो यह और जिन है हम लोग नहीं देखा है कि बच्छों और जिन से किसी पॉइंट एको जोड़ने वाली राइन का जो वेक्टर होता है और और जिन के और जिन करते हैं उसको कई वार में और सोय बोलते हैं पॉईशने प्ट्राइन के कौणिये जीिरो जीरो प्रीट है ऑप में को जोड़ के ही बनता है यहां पर एक पोईट दूसरा फाइट पॉइंट अब हम बात करेंगे कि एक पॉइंट यह छूप्वास होत माल लीजे यह है पॉइंट बी जिसके कोडिनेट होते हैं एक्स टू वाइट टू एंड जैट टू ठीक है यह दो पॉइंट एन पॉइंट बी अब पॉइंट बीका पोजिशन वेक्टर क्या होगा ओवियसली यह होगा एक्स टू आई वाइट टू जै एन जैट टू के ठीक है मैं एक बार लग देता हूं वाइट पॉइंट एन बी पॉइंट ए का पोजिशन वेक्टर होगा ओए वेक्टर जिसको हम लिख सकते हैं एक्स वन आई कैप प्लस य वन जे कैप प्लस जैट वन के कैप सिमिरली बच्चों पॉइंट बी का पोजिशन वेक्टर क्या होगा पॉइंट बी का पोजिशन वेक्टर होगा एक्स टू आई कैप वाई टू जे कैप एंड जैट टू के कैप ठीक है पच्चों तो यह दो पोजिशन वेक्टर्स मुझे मालूम चल गए यह आप अलड़ी सीख चुके हो ठीक है अब हमक्या सीखने वाले हैं कि यह दी मैं क्या सीखने हैं जोर दूके हमने क्या देखा था कि吧 कर रहे थे तो हमने कारता कि origin is the initial point और जैसे a point a का हमने position vector निकाला तो बोला था कि point a is the terminal point तो o a vector में क्या था o is the initial point और a is the terminal लिख देता हूं यह क्या था initial point था और point यह जो a था वो क्या था terminal point ठीक है जी तो तो o a vector हमने निकाला था initial point से terminal point था यह vector position vector बन गया था ठीक है similarly o b में o is the initial and b is the terminal point जब मैं point a और b को जोड़ूंगा तो आप मुझसे पूछोगे कि sir इसमें initial point आप किसको मानोगे और final point या terminal point किसको मानोगे उसी के बाद आप लोग बता पाऊगे कि यह a b vector बनेगा या फिर b a vector बनेगा ठीक है जी तो एक और और चीज़ हम लोग अलड़ी cover कर चुके हैं जब हमने निगेटेव आफ वेक्टर पड़ा था क्या चीज़ निगेटेव आफ वेक्टर तो देखा था कि a b vector is equal to negative of b a vector ठीक है बचों यह हमें अलड़ी मालूम है यह हमें अलड़ी निगेटेव आफ वेक्टर के थू हमें मालूम है अब कॉश्चन उड़ता है कि आप यह और भी पॉइंट्स को जोड रहे हैं तो आर यू इंट्रेस्टेट इन फाइंड़ी वेक्टर और भी एक्टर ठीक है मल लीजिए हम निकालते हैं एबी वेक्टर मुझे चाहिए वाट इस एबी वेक्टर तो मैं क्या करूंगा तो उसको निकालने के लिए बच्चों एक थम रूल और यह रूल आपको एलेवन्थ ट्वैल्थ फिजिक्स मैट्स जहां भी वेक्टर यूज हो रहे हर जगे काम में आने वाला है जब भी आ आप हमेशे क्या निकालोगे इसको एबी वेक्टर इस गिवन भाई पोजिशन वेक्टर ओफ फाइनल पॉइंट या टर्मिनल पॉइंट मैनस पोजिशन वेक्टर ओफ इनिशल पाइंट और अपनी क्लास में बच्चों को आसानी से याद रहे इसलिए मैं हमेशे क्या बो करने के लिए दिए फाइनल मार इनिश्याल याद रखो फाइनल मास इनिश्याल के आपको फाइनल मानस इनिश्याल याद है तो आपको कभी बी इस तरह के सक्टना निकालनेorseं प्रॉलम नहीं हो एंडिलीब में फिजगा हैं और मैफ में भी हर जगए आपको इस तक formation वो पॉइंट की वीच में निकालने की ज़रूत पड़ेगी और बच्चे कई बार ए भी वेक्टर और बी वेक्टर में कन्फीज हो जाते हैं और सारा कॉशन सिफ इसी छोटी सी गलती के वे से गलत हो जाता है अधरवाइस वो पूरा पॉब्लम सही से करते होते हैं क्या करना है फैनल मैनस इनिश्यल याद रखना यह थमरूल मतलब वेक्टर जहां तक जा रहा तो फाइनल पॉइंट किया है बच्छों पॉइंट बी इनिशल पॉइंट किया पॉइंट ए तो मैंने क्या रखा था पॉइशन वेक्टर ऑफ इनिशल विल गिव यू दा ए भी वेक्टर यह चीज मैंने बताए थी ताकि आपको याद रहे ना ब्रीफ रहे दिमाग में या खाए था ओभी वेक्टर विच इस इस वेलेउ तो क्या हम जाएगा बच्छों X2 Icap व्लस Y2 Jcapf प्लस Z2 K Cap ठीक है जी थी माइनस x1 i cap यहां यह नहीं आएगा plus आएगा y1 j cap plus z z1 k cap so this value will become how much x2 minus x1 यह मैंने क्या किया i cap और i cap को एक साथ लिख दिया x2 i cap और x1 i cap ठीक है तो i cap बाहर आएगा और x2 और minus x1 मिलकर बन गया x2 minus x1 इसको बच्चों क्या बोल सकते हैं यह एक concept है जो हम next part of lecture पढ़ेंगे कि scalar multiplication of a vector ठीक है तो इसके लिए आप देख रहेंगे कि जैसे x1 क्या है scalar है और i cap क्या है एक unit vector है तो scalar का unit vector के साथ multiplication है यहां भी क्या है x2 scalar है scalar मतलब कोई भी number जिसमें कोई direction नहीं है scalar का मतलब क्या होता है कोई भी number कोई भी value तो x2 i cap scalar into a vector यह भी क्या scalar into vector तो it is so common कि आप लोगों कि कोई दिखकत होगी नहीं x2 minus x1 i cap plus y2 minus y1 j cap and plus z2 minus z1 z2 minus z1 z2 minus z1 k cap this value this value is actually a b vector यह नहीं final point minus initial point यह आपको यह याद रह गया तो एक चीज़ और solve हो जाएगी जैसे आपको a b vector चाहिए ठीक है तो जैसे हम लोग अभी vector addition पड़ेंगे उसमें भी आएगा लेकिन उसके पहले भी यह चीज़ बताता हूं जैसे a b vector की direction क्या है o b vector की direction क्या है o से b की तरफ similarly o a vector की direction क्या है o से a की तरफ ठीक है जी और यहां मैंने लिखा था o a बराबर o a vector बराबर x1 i plus y1 j and so on तो इस तरीके से I can write minus of o a vector which is equal to a o vector यह क्या use लगा है मैंने बच्चों इस चीज़ का use किया negative of a vector का तो क्या बन जाएगा यह minus o a vector या फिर a o या नहीं मैं o से a तक जाता हूं तो मेरा vector होगा यह बाला बट यदि मैं a से o की तरफ आता हूं तो vector change हो जाएगा vector क्या बन जाएगा a o vector is equal to final minus initial ठीक है जी और यह value बन जाएगी बच्चों यह value बन जाएगी minus of x1 i cap y1 j cap plus z1 k cap ठीक है जी तो o a vector and a o vector आर एक दूसरे के क्या है negative है ठीक है जी जब o से a की तरफ जाओगे तो o a vector otherwise a से o आओगे तो a o vector तो अब यह आपको मैं समझाने की कोहिश्ट कर रहाता है जैसे a b vector आपने समझ दिया final point minus initial point की तरू कि यह होगा अब इस triangle को देखिए point a b और o एक triangle बना रहे है और यह तीन triangle की sides हो गई अब आपको जाजी a b vector चाहिए यानि आपको point a से बी तक यह दी वेक्टर में आपको कभी भी कोई confusion आए तो बिल्कुल ले मैंन की तरह सोचो कि a से b तक पहुंचना है एक तो तरीका क्या है अब दूसरा कोई रास्ता हो सकता है क्या हो सकता है जी मानली जब a से पहले ओ तक आए और फिर o से b तक जाए यह भी तो पॉसिबल है तो a o vector plus जो जो रास्ता आप travel करते जाएंगे उसको add करते जाएंगे a से पहले o तक आए तो a o vector क्या करोगे आप a o vector a से o तक आने के बाद आपने किया o से वापस चले आप b तक क्यों चले क्योंकि क्योंकि आपको a से b पहुंचना था एक तो रास्ता यह है जो directly आपको a b vector देता है दूसरा equivalent रास्ता क्या हो सकता है a a से पहले o आओ और फिर o से b तक जाओ ठीक है तो a o vector plus o b vector यह भी आपको क्यों किया आपने ऐसा इसलिए किया कि आप a से चलके o तक आए और फिर o से b तक चले गए तो finally आप वहीं पहुंच गए जहां a से b direct चलके आ रहे थे इसलिए मैं a o plus o b is equal to a b लिख देता हूं अब a o vector क्या होता है वहां देखिए minus x1 minus y1 और minus z1 और o b vector क्या होता है x2 plus y2 plus z2 i cap j cap k cap understood ठीक है तो यह दोना value मिलाके मुझे a b दे रही है देखिए एक बार left में a o vector क्या था minus of x1 i cap y1 यह देखिए plus का sign बार बार इस नहीं करना है x1 i cap plus y1 j cap plus z1 k cap ठीक है जी यह a o vector हो गया plus किया o b vector o b vector क्या हुआ x2 i cap y2 j cap z2 k cap इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा x2 minus x1 यह minus का sign है ना अच्छो दोनों को add किया तो x2 minus x1 i cap plus y2 minus y1 j cap plus z2 minus z1 k cap यह value और यह value same है तो क्या मालूम चलता है कि a से b तक जाओ directly a b vector नेकालो या a से o तक आओ फिर o से b तक जाओ एक करने से क्या हो गया इदी आप triangle law of vector addition पढ़ोगे तो इसमें मालम चलेगा कि if you try to add two vectors represented by two consecutive sides of a triangle then third side in opposite direction represent the addition of first two vectors नहीं समझ में आया हो तो फिर से बताता हूं language change करें बताता हूं a o vector plus ob vector is a b vector simple एक point से किसी triangle में दो lines के through यह दि दो और vector represent हो रहे हैं तो a o vector plus ob vector is equal to a b vector रहे हैं यां यो चल रहे हैं यहां से यह रहे हो यह से यू चलनेगे यहिदी आसे आप ए से और ऐसे बादी आप ऐड़ोट शाड़ाए हो और आप यह से बाट आड़ गया रहे हो तो यह दो तो यहां से आपको सबसे इंपोर्टेंट चीज याद रखने है कि कि इसी भी किनी भी दो पॉइंट की बीच में वेक्टर निकालने के लिए फाइनल मैनेस इनिशल का रूल होता है इसको भूलना नहीं है यह बहुत काम में आने वाला है आपके